नमिश्का, वेल्कम टू माई चैनल कुकिंग विद रेनु वाला आज हम पनीर के स्टफ पकोड़े बनाने जा रही है जो सॉफ्ट से भी ज्यादा सॉफ्ट है इतने सॉफ्ट के उसके आगे रूई भी फेल हो जाए इतने सॉफ्ट बनेंगे और इतने टेस्टी बनेंगे कि आपका बर बार मन काएगा कि आज फिर से पनीर के पोड़े बना कर खाई जाए तो उसके लिए हमें क्या क्या इंग्रीडियन चाहिए प्यरले हम बैकिंग पाउडर और पानी जे सब इंग्रीडियन्स है बैकर बनाने के लिए उसके पस्चात हम हरी चटनी की स्टफिंग करेंगे उसके लिए हमें क्या क्या चाहिए दनिये पदिन्ने के पत्ते प्यास कटा हुआ हरी मिरच निम्बू नमक लाल मिरच किसमिस और जे रही पीनर्स मूफली की गिरी इतनी चीज़े हमें चाहिए हरी चटनी बनाने के लिए ओल फ्राई करने के लिए तो सबसे बहνε हम बैटर बनाकर रखेंगे क्योंकि यह का श्राइक होई कि की मत फैसी हमने 10 मींट सेट रोना के लिए रखना होता है जै मेरे एक कप बेशन ले लिया इसमें हम अपने मलाएंगे बरीक कटी हुई एक मिनने हरी मिर्चरी लिए जो कि बरीक कटी हुई है इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है यह मेरे पास है कसूरी में थी आजकल गर्मी का सीजन है हरा धनिया थोड़ा कम मिल रहा है मार्किट में अगर हरा धनिया हो तो उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है आप उसके भी चॉप किये विपत्ते मिला सकते है एक आदा टी स्पून हम मलाएंगे नमक, क्योंकि बीच में जो हरी चटनी रहेगी उसमें भी नमक रहेगा, अदरवाइस बहुत जादा हो जाएगा, आपने टेस्ट के मताबक थोड़ा बहुत हेर फेर भी कर सकते हैं, अब आम इसमें मलाएंगे हल्दी पाउडर के इसका कलर अ आदा करी हूँ, और यह रहा गरम मसाला पाउडर, यह हम लाएंगे हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, और अब हम इसका बैकर मनाकर, यह रहा बेकिंग पाउडर, यह हमारे जो उपर रहेगी, ब्रेड़ कोड़े के उपर स्टफिंग रहेगी, कवरिंग रहेगी बैसन की, उसको एक तो फुला देगा, और एक क्या उसे सौफ्ट भी कर देगा, वह ज्यादा सौफ्ट हमारे पाउडर बन जाएंगे, यह हम डालने हैं, बन फोर्थ टी स्पून, इससे जो पाउडर अब खूप उपर से बैसन पूल जाएगा, अब थो खूप फ्यांटेंगे, खूप फ्यांटने के पस्टाथ हमें इसे 10 मिन्ट तक ढखका रखेंगे, इसका थोड़ा थिक गोल बना कर रखेंगे, तांकि पानी बाद में भी पढ़ सकता है, अगर हमें हार दिखाई दे, अगर पतला हो गया, तो उसका बैटर खराब हो जाएगा, इसलिए इसे खूप फ्यांटते हुए, चार से पांच मिन्ट हम खूप फ्यांटेंगे, इससे क्या होता है, इसमें हवा एंटर कर जाती है, और जब हम पकोड़े बगार अबनाती है, तो वो फूलते भी हैं और स कॉफ्ट भी बनती है, चार से पांच मिन्ट हम इसे खूप फ्यांटका डख रख देंगे, दस मिन्ट के लिए हमें इसे रेस्ट करवाएंगे, तांकि जो मारा बैटर है वो अच्छा त्यार हो जाए, अपना जो गोल अपकोड़े की कवरिंग के लिए वो रेडी कर लिया के ले रहे हैं, जे रहे हमारे पास, पहले हम सबसे पहले थोड़ी किसमिस डाल देंगे, जो हमने दो कर रखी हुई है, देट टेबल स्पून के क्रीव, और देट टेबल स्पून ही हमने लिए है, पीनट स्मूफली की गिरी, थोड़ा सा हम पहले इसमें पानी आड कर दें है, और अब हम इसमें मलाएंगे हरी मिर्च, लाल मिर्च मलाने से क्या होता है, कि उसका कलर है जो हरी चटनी का वो अच्छा नहीं आता, अब हम इसमें मलाएंगे धनिये पदिन्ने के पत्थे, खोड़े चॉप करकर रफली चॉप कर लेंगे, और प्यास, साथ में ही प्य हरी चटनी जिस परकार से हम त्यार करते हैं उसी परकार से हम अपनी थिनियों की कि चटनी त्यार करेंगे और इसमें मलाएंगे नमक इतना हाफ हीप फुल हाफ टी स्पून लाल मिर्चम बिल्कुल भी नियाड करेंगे और आदा निम्गू का रस देखते हैं कितना लेमन जूस निकलता है क्योंकि निम्गू काफी बड़ा है और जूसी भी है तो इसमें अगर आप टेबल स्पून के पसे लेना चाहें तो आपको जूस है वह 2 टेबल स्पून मलाना चाहिए ड़ इड़ करना चाहिए अब उसके तभी तीजों को अच्पी करें बिलांदे कर लेंगे, वो तिजियां को भीया लाएंगे, बिल्कुल रादी कर लिया, अब हम इसमें एक बाउल में निकाल लेंगे, बहुत ही ज्यादा हमारी चटनी है, अच्छी बनी है, देखिए, कुछ तो हम स्टफिंग करेंगे, और कुछ हम इसे पकोडों के साथ सरब करेंगे, वो सर्बिंग डिश में निकाल लेंगे, जो हमने पकोडों के साथ सरब करनी है, इधर हम अपना ओइल गर्म करने के लिए रख देंगे, जो के तांके अच्छी तरह हमारा ओइल गर्म हो जाए, और उधर हम अपने पकोडों के रेडी करेंगे, यह हमारे पास 200 ग्राम पनीर है, जितने भी छोटे बड़े साइज के आपको पकोडों के पसंद है, उसी इस साव से आप अपने पीसीज पनीर के कर लें, देखिए मैंने इस परकार से ले लिए हैं, अब हम इसे ऐसे कटिंग करेंगे, अब जो हमने पनीर का पीस लेना है, उसे अंदर तक बीच में से काटते हुए, बिलकुल काटनी करना, नीचे से जुडा रहना चाहिए, जैसे ऐसे कर लेना नीचे से जुडा हुआ है, ऐसे, इस परकार से हमने पीसीज, अपने र्याडी कर लेनी है, देखिए, नीचे से हमारा जो पनीर का पीस है, वो टैच है, एक दूसरे से, देखिए, इस परकार से हम सभी पीसीज को, र्याडी कर लेंगे, अपने सभी पीसीज को, ऐसे कट लगाती हूँ, र्याडी कर लिया, उदर हमारे बैकर को रखे हुए भी, दस मिंट हो गए है, देखिए, जै कितना अच्छा, पोरिंग कंसिस्टेंसी, आपकी इसकी नोट कर ले कितना थिक रखना है, अच्छी सरे देख लेए, जैसे धक्खे से गिरना चाहिए, और कोट होना चाहिए, जैसे कोट हो रहा है, जिस स्पून से, सर्विंग से, हमने इसे विप किया था, उस पे कोटिंग हो रही है, तो अब हम इसके जो पीसिस किये थे, उसमें थोड़ी थोड़ी चटनी, ऐसे जो हमने ग्रीन चटनी त्यार किया है, बीच में स्टफ कर देंगे, जै बहुत ही अच्छी लगती है, चटनी हमने थोड़ी थिक की बनानी है, पतली नी बनानी, नहीं जै बाहर आ जाएगी, और मैं आपको बताना भूलगी थी, यह हमारे पास नारियल का ब्रुद्दा, जो कर्याने की दिकान से साननी से मिल जाता है, डैजी केटिर कोकोनेट, उसे भी हम बीच में डालेंगे, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, अगर आपको नहीं पसंद है, तो आप ना डाले मतलब बनते बहुत तेज़ती है, एक डिस्टिंक्ट अलग प्रकार का टेस्ट आता है, अब इसे हम कोट करेंगे, अच्छी तरह से डिप करते हुए, कोटिंग करेंगे, पहले मैं सारी चटनी इसमें फिल कर लूँ, ताके हमें पुदर ऑईल भी गर्म हो जाए, और रूक हमने अपने सभी नीर पीसी को चटनी फिल करके रैडी कर लिया है, अब हम एक एक डिप करते जाएंगे, और फ्राई करते जाएंगे, जो हमने ओईल है, वो मीडियम फ्लेम पे रखना है, और अब हम इसमें फोड़ा ड्रॉप गरा कर देखते हैं, कि ओईल रैडी है, जा अब हमारा त्यार है, और हमने फ्लेम को मीडियम रखना है, अब ऐसे देख लिए आप इसकी कंसिस्टंसी कितना गाड़ा है, ऐसे डिप करते जाना है, और एक कोड़े को इसमें गिराते जाना है, ओईल में, यह बहुत ही टेस्ती बनेंगे, मैं आपको अपनी तरीफ नही हुँए यह लग किसम की रेस्पी है, बिल को जो चटनी बनाई है, बहुत ज्यादा डिस्तिंक्ट है, और इतना फ्लेवर इसका इच्छा, जब भी हमारे गहर में कोई ग्यास काता है, तो जही बोलता है, कि ऐसे पकोड़े हमने कभी भी नहीं खाई, और मेरे से रेस्पी ज़रूर लेकर जाकता है पकोड़ों की, आप इसे ज़रूर बना कर एक वार राई कीजिए, और मेरे को बताई के मेरी बताई हुए रेस्पी आपको क्यासी लगी, क्यासी बनी, अब हम एक साइट से सेख लेंगे, और दूसरी साइट से सेख लेंगे, नीर पकोड़े दोनों तरफ से सीख कर रेडी हो गए है, अब हम इसे प्लेट आउट करेंगे, बहुत अच्छे बनी है, तो आप तो बहुत ज़्यादा बनी है, मैं आपको भी दिखाऊंगी, पहले हम सारे पकोड़े अपने निकाल लें, अबने दोनों ब्याक्चीज के जो पकोड़े हैं वो त्यार कर लिए हैं, देखे कितने सॉफ्ट हैं, देखो, बिल्कुल रूई जैसे सॉफ्ट बनी है, अब मैं इसे आपको काट कर दिखाती हूं बीच में से, कितनी असानी स पकोड़े हमारे कट हो रही हैं, देखिए, अब हम इसे सर्व करेंगे, अब हम इसे सर्व करेंगे, अब हम इस पे चंकी चाट मसाला सप्रिंकल करके, हरी चट्नी और सोस के साथ सर्व करेंगे, जे पकोड़े मेरे बहुत ही ज्यादा टेस्टी बनते हैं, आप भी इसी प्रकार से मेरे को फोलो करते हुए, घर पर पनीर पकोड़े बनाएए, चट्नी इसी प्रकार से बनाएए, तभी अच्छे बनेंगे, प्लीज, शेर, कमेंट, लाइक, एंड सिस्क्राइब माई चै कैसे लगी, इससे हमारी कोंसला बहुत बढ़ता है, इंकरिजनेंट मिलती है, ठैंक्स बेरी मच्छ